दोस्तों, ये एक Bluetooth डिवाइस है। इस Bluetooth डिवाइस को आप में से कई लोगों ने देखा होगा और कई लोगों ने इस्तेमाल भी किया होगा। इस Bluetooth डिवाइस को आप किसी भी एम्पलीफायर में या फिर म्यूजिक प्लेयर में लगा के उसको Bluetooth वाला म्यूजिक प्लेयर बना सकते हैं। इस पर मैंने बहुत सारी वीडियो अपलोड करी हैं, अलग-अलग एम्पलीफायर पे आपको सिखाया। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो कमेंट बॉक्स में वो सभी वीडियोस का लिंक मैं पिन कर दूंगा, आप किसी भी वीडियोस को देख के वो सीख सकते हैं। बट आज का टॉपिक हमारा काफ़ी अलग है। इस Bluetooth चिप को काफ़ी लोग सिर्फ Bluetooth चिप के ही नाम से जानते हैं, लेकिन इसमें एक ऐसा फीचर भी होता है जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। अगर आप में से कई लोग जानते हैं तो इस वीडियो को छोड़ सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्हें बिल्कुल भी इस बारे में नहीं पता है। असल में जिस फीचर की मैं बात कर रहा था वो है पेन ड्राइव का फीचर। इसमें आप USB या फिर पेन ड्राइव को भी अटैच कर सकते हैं। जी हाँ, इसमें दो पॉइंट्स ऐसे एक्स्ट्रा बने होते हैं जिसमें आप इसको लगा सकते हैं। काफ़ी लोग पेन ड्राइव के लिए बड़े वाले Bluetooth का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन एक बहुत ज़्यादा जगह गिरता है, यानी कि ज़्यादा स्पेस ये घिरता है। ये बहुत कम जगह पे आ जाता है, यानी कि छोटी सी इस जगह इसको चाहिए अटैच करने के लिए, और ये आसानी से कहीं भी इंस्टॉल हो जाता है। और इसकी रेंज भी अच्छी होती, इसी के बराबर रेंज होती है। दरअसल मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, इस और इसमें दोनों में एक ही चिप का इस्तेमाल किया जाता है, एक ही आईसी का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, अगर आपको यकीन नहीं हो तो आप इसमें इस आईसी के नंबर को रीड कर सकते हैं, लेकिन इसमें अंतर क्या है? इसमें अंतर सिर्फ इतना है, इस आईसी को प्रोग्राम किया गया है सिर्फ USB और Bluetooth के लिए, और इस आईसी को प्रोग्राम किया गया है USB, Bluetooth, AUX और FM के लिए, और साथ-साथ इसमें डिस्प्ले का भी फीचर मिल जाता है और कई सारे इसमें आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। इसमें रिमोट के लिए, IR के लिए भी wiring का फीचर मिल जाता है। इसमें आपको कार्ड रीडर का भी फीचर मिल जाता है। इस आईसी के अंदर बहुत सारे फीचर हैं, बट इसके अंदर इसके अंदर सिर्फ USB और Bluetooth का ही फीचर मिलता है। आप इसमें कभी भी इसकी आईसी ख़राब हो, इसकी आईसी डाल के एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं, तो ज़रूर आपको तब यकीन होगा कि वाकई में ये एक ही आईसी है और इसकी पिन आउट भी बिल्कुल एक ही है। ज़्यादातर इन आईसीज़ का डायग्राम नहीं मिलता है, आप चाहे तो मैनुअली इसको डायग्राम को है ना बना के इसकी पिन आउट को ट्रैक कर सकते हैं। आपको खुद ही पता चल जाएगा कि आईसी इसमें लगती है या फिर नहीं। चलिए, मैंने तो आपको बता दिया, आप यकीन कर सकते हैं तो कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको USB लगाना सिखाऊंगा। अब USB आप इसमें कहाँ कहाँ पे कौन सी wiring करनी है वो थोड़ा सा आपको ध्यान से इस वीडियो को देखना पड़ेगा। वीडियो ज़्यादा लंबी तो नहीं है, हो सकता है थोड़ा सा लंबी हो, लेकिन सीखेंगे तो कभी भी आपको है ना मुश्किल नहीं लगेगा। थोड़ा सा वक्त देखिए आप सीखिए सीखिएगा ज़रूर।
इस टाइप का आप USB female जैक ले सकते हैं। इसकी कीमत पाँच से दस रुपया होती है और आपको छोटी सी ना वायर्स लेनी है, रिबन वायर बोलते हैं। अगर आपके पास ये है तो अच्छी बात है, आपको कहीं भी ये आसानी से मिल जाएगी। इस वायर के अंदर दस वायर्स होती हैं, इस वायर के साथ में दस वायर होती हैं। ये पाँच या दस रुपये मीटर के आसपास में आपको मिल जाएगी, लगभग पाँच या दस रुपये में मीटर में मिल जाएगी। बहुत सारी वायर होती हैं तो आसानी से मिल जाती है। सबसे पहले इन चार वायर्स को मैं इन चार पॉइंट्स में अटैच करूंगा, उसके बाद मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि कौन सी वायर कौन सी किस काम के लिए यहाँ पर होती है, क्योंकि बेहतर तरीके से आपको समझा पाऊंगा। पहले अटैच ही यहाँ पर चार वायर्स को यहाँ पर कर लेता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने चारों वायर को अटैच कर लिया है। अब आपको इसके पिन आउट का समझाता हूँ, इसमें कौन सी पिन कहाँ पे अटैच होगी वो मैं आपको समझाता हूँ। उसके बाद इसके बाद इस वाले बोर्ड की पिनों के बारे में बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप जो USB female jack use कर रहे हैं उसकी अगर पोजीशन को इस तरीके से रखें तो यहाँ पर आपको चार पिन्स मिल जाएंगी। इस तरीके से पोजीशन रखी हुई है, ठीक है। इस तरीके से रखेंगे तो पिन उसकी उल्टी करेंगे आपको। जो भी मैं बताऊँगा वो उल्टे करके आप देखिएगा, सिर्फ ऐसे करके आपको रखना है जैसे मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर पत्ता इसके ऊपर के साइड को है और यहाँ से आप गिनेंगे एक दो तीन चार, इसमें चार पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर चार पॉइंट्स यहाँ पर आ रहे हैं, वही वाले घूमते हुए यहाँ से। तो देखिए ये चारों पॉइंट्स में एक पॉइंट पॉजिटिव का होता है, एक पॉइंट नेगेटिव का होता है, एक डाटा पॉजिटिव का होता है, एक डाटा नेगेटिव का होता है। अब यहाँ पर कौन सा पॉजिटिव कौन सा नेगेटिव है ये आपको समझना ज़रूरी है। वैसे मैंने एक डायग्राम बना के रखा हुआ है आपको समझाने के लिए। अगर इस कनेक्टर की पोजीशन को जैसे रखें तो डायग्राम में इस तरीके से इसकी पोजीशन आएगी। मैं यहाँ पर बना भी देता हूँ दोबारा से। देखिए ये कुछ इस तरीके से मैंने इसकी पोजीशन को बना लिया है, ठीक है। ये ऊपर के साइड को है, ध्यान दीजिएगा, और जो पिन्स हैं वो नीचे की ओर को है इस तरीके से, एक दो तीन चार। थोड़ा सा वक्त देके सीखिएगा, अगर सीखेंगे तो आपको कभी भी ये चीज़ ना रिपीट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। भले ही आप इसके कनेक्शन सीख जाएं, लेकिन इसके कनेक्शन भी आपको सीखने चाहिए, कभी न कभी ज़रूर काम आएंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से आप अगर आप गिनेंगे, इधर से आप गिनना स्टार्ट कीजिए फर्स्ट पिन से। जो ये फर्स्ट पिन है वो आपकी पॉजिटिव की होती है और इधर की सबसे लास्ट की पिन नेगेटिव की होती है। ये पॉजिटिव और नेगेटिव कौन सा है, जो आप इसमें आ, इसके लिए जो आप 3.3 वोल्ट या फिर 5 वोल्ट इसको दे रहे हैं इसको ऑन करने के लिए, वो जो बैटरी का है वो रहेगा, ठीक है। इसमें आपका ये बैटरी का पॉजिटिव रहेगा, या फिर बैटरी नहीं कनेक्ट कर रहे हैं तो आप किसी भी पावर सोर्स को इस्तेमाल कर रहे हैं, आप सेल को इस्तेमाल कर रहे हैं, आप रेगुलेटर से 5 वोल्ट बना रहे हैं, तो यहाँ पर 5 वोल्ट 5 वोल्ट, ठीक है, फाइव वोल्ट ये प्लस है और ये बैटरी का माइनस है, ठीक है। यहाँ पर ये प्लस माइनस बैटरी का इसमें लग जाएगा। अब यहाँ पर ये जो दो बीच की पिन होती है, ये जो पिन होती है जिसे डीएम के नाम से जाना जाता है, यानी कि डाटा माइनस, ठीक है, डाटा माइनस, ये है डीएम की पिन और ये है डीपी की पिन, डीपी यानी कि डाटा प्लस, ठीक है, ये डाटा प्लस और ये डाटा माइनस। तो यहाँ पर देख लिया आपने, इस ये जो सबसे पहली पिन है, आप नोट कर लीजिए एक बार पेन पेपर लेके, ये आपकी पॉजिटिव की है, सबसे लास्ट वाली नेगेटिव की है और ये वाली आपकी डाटा माइनस की है, ये डाटा प्लस की है। अगर मैं सीरियल वाइज ले चलूँ तो सबसे पहली पिन हमारी प्लस की है, ये प्लस हमारा बैटरी का या फिर पावर सोर्स का प्लस है, जो इसके अंदर पावर जाएगी उसका प्लस है ये पहला वाला। दूसरा वाला हमारा डाटा माइनस का है, तीसरा वाला डाटा प्लस का है और चौथा वाला हमारा माइनस का है, बैटरी माइनस या फिर जो पावर सोर्स आप इस्तेमाल करें उसका माइनस का है, ठीक है। तो जो बैटरी प्लस का होगा सबसे पहला पिन, उसके जस्ट बगल में डाटा माइनस का होगा, उसके बगल वाला जो है डाटा माइनस का होगा, ठीक है, जिसे हम डी एम डी पी करके नाम से जानते हैं। तो अब हमें पता चल गया, हाँ, इसमें यहाँ पर लिखा भी है मैंने, वैसे अगर आप देखना चाहें तो ये देखिए, पहली बार प्लस का, दूसरा आपका डाटा माइनस का, तीसरा डाटा प्लस का और चौथा माइनस का। अब यहाँ पर देखें वीसीसी और जीएनडी हमारा यहाँ पर इस बोर्ड के लिए जो हमारा फाइव वोल्ट या फिर थ्री वोल्ट जो भी इसको देना है आप देंगे इन पॉइंट्स में, और वहीं से आप इसको भी इसको भी आपने प्लस माइनस में इसके दे देना है। इसके प्लस माइनस में जो भी मैंने आपको पिन बताया था इसके प्लस माइनस में वो वही पाँच वोल्ट या फिर तीन वोल्ट आपने दे देना है इसमें अटैच करके। फिर बचती है हमारे बीच की दो वायर, बीच की दो वायर बचती हैं, उसको हमने डी पी डी एम में अटैच कर लेना है। यहाँ पर डी पी डी एम देखिए, D P data plus, D M data minus, जो मैंने आपको बताया था डाटा प्लस माइनस, उसकी पिन को आप इसमें अटैच कर लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको पावर देने के लिए चलिए इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर एक कनेक्टर में लगा लेता हूँ पावर देने के लिए। तो यहाँ पर देखिए ये पावर सोर्स के मैंने यहाँ पर दो पिन लगाई हैं। तो बैटरी या जो भी मैं इस्तेमाल करूँगा, अभी सिर्फ बैटरी का इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो इसमें प्लस माइनस को इस तरीके से जोड़ेंगे। जो इस बैटरी का प्लस होगा उसको हम बीसीसी में, और जो माइनस होगा इसको जीएनडी में हम इस तरीके से जोड़ेंगे, तो ये ऑन हो जाएगा, तो ये ऑन हो जाएगी। तो अब यहाँ पर ऑन हो चुका है। आ, आपको मैं वोल्टेज भी एक बार चेक करवा देता हूँ। चलिए लास्ट में वोल्टेज चेक करवाऊंगा, अभी तो सिर्फ मैंने बताया इस तरीके से आप इसको कनेक्ट कर लें। एंड यहाँ पर अब इसको कैसे अटैच करना है, तो उसको अटैच करने के लिए देखिए जो मैंने आपको प्लस का बताया था और जो माइनस का बताया था उसको आपने ध्यान से देख लेना। इसमें प्लस का हमारा ये आ, ब्लू कलर का वायर है, तो उसको हम वी सी सी पे लगा लेंगे, प्लस वाले को वी सी सी पर कनेक्ट कर लेंगे। ये जो यहाँ पर वी सी सी लिखा हुआ है ना उस पर कनेक्ट कर लेंगे, क्योंकि वी सी सी मतलब हमारा बैटरी का पॉजिटिव ही होता है। बोर्ड में प्लस ना लिख के वी सी सी लिख दिया जाता है, तो उसको हमने वी सी सी पे कनेक्ट कर लिया है ब्लू कलर के वायर को। और ये लास्ट में वाइट कलर की वायर है जिसको हमने नेगेटिव के लिए इस्तेमाल करा गया है, तो इसको हम जी एन डी पे दे देंगे। जी एन डी नेगेटिव एक ही होता है। अगर आपको पता नहीं है जी एन डी क्या होता है, ये कैसे काम करता है, तो एक वीडियो मैंने दो दिन पहले बनाई थी, उस वीडियो को आप देख लेना। तो जी एन डी और नेगेटिव एक ही होता है, काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं इस पर, तो मैंने आपको बता दिया। तो जी एन डी को हम इस नेगेटिव पे कनेक्ट कर लेते हैं, तो ये कनेक्ट हो चुका है। अब हम यहाँ पर डी पी डी एम के पॉइंट्स में भी कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए डी पी कौन सा है, मैंने आपको बताया था ना डी पी कौन सा है। तो डी पी बोले तो डाटा प्लस, तो डाटा प्लस कौन सा था हमारा, नेगेटिव के जस्ट बगल वाला, नेगेटिव के जस्ट बगल वाला, यानी कि फर्स्ट नंबर से तीसरे नंबर वाला, एक दो तीसरे नंबर वाला हमारा डाटा प्लस का है, यानी कि डी पी का है। तो तीसरे नंबर का कौन सा है हमारा वायर, इसमें ग्रे कलर का वायर, उसको हम डीपी में कनेक्ट कर लेंगे। ग्रे वाले को हम डीपी में कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये डीपी लिखा हुआ है, तो उसको हमने यहाँ पर ग्रे कलर को कनेक्ट कर लेना है डीपी पे। तो जैसे कि ये कनेक्ट हो चुका है। अब बचा डीएम का, तो जो वायर बची उसको हम डीएम पे कनेक्ट कर लेते हैं, काफ़ी सिंपल तरीके से। देखिए तो बहुत ही आसान तरीके से इसका कनेक्शन हो चुके हैं। अब मैं आपको पेन ड्राइव लगा के दिखाता हूँ। पेन ड्राइव लगा ली है, अब मैं इसमें बैटरी को कनेक्ट कर लूँगा। तो आप पेन ड्राइव पे ध्यान देंगे, देखिए बैटरी या फिर जो भी पावर सप्लाई आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये रीड करना इसने स्टार्ट कर लिया है। तो अब मैं एक एम्पलीफायर के साथ अटैच करके आपको एक सॉन्ग प्ले करके सुनाता हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सारा सेटअप हो चुका है, एम्पलीफायर के साथ मैंने इसको अटैच कर लिया है, जितनी भी wiring करनी थी मैंने कर ली है। बाकी डिटेल से एम्पलीफायर कैसे अटैच करते हैं उस वीडियो को आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको अटैच करता हूँ। यहाँ पर एक पोटेंशियोमीटर हमने लगानी है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ टेस्टिंग ही कराना है आपको, तो पोटेंशियोमीटर आप लगा सकते हैं कंट्रोल के लिए। वैसे तो एम्पलीफायर के साथ लगा हुआ रहता है, जो एम्पलीफायर के साथ आप Bluetooth लगाते हैं, ठीक है। तो सिर्फ आपको इसका डेमो देना था, मैं इसका डेमो आपको दे देता हूँ। आवाज़ तेज़ रहेगी तो इसको मैं थोड़ा सा दबा दूंगा आवाज़ को कम करने के लिए। चलिए इस तरीके से मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। इसने रीड करना शुरू कर दिया है। चलिए मैं इसको जैसे डिस्कनेक्ट करता हूँ, आप देखिएगा अब ये Bluetooth चल गया है। अब मैं जैसे पेन ड्राइव को लगाऊँ तो पेन ड्राइव रीड करना शुरू कर देगी। तो इसमें कोई भी बटन नहीं है, पेन ड्राइव लगाते ही रीड करना शुरू करती है और पेन ड्राइव निकालते ही Bluetooth ऑन हो जाता है। देखिए पेन ड्राइव रीड करेगी अब।
音频输入模式。
अब जाके Bluetooth ऑन हुआ है। तो इस तरीके से काम करता है, बहुत ही आसान तरीका है। बस यहाँ पर आपने पेन ड्राइव के wiring करनी रहती है, Bluetooth तो ऑलरेडी रहता ही है, बाकी एम्पलीफायर के साथ यहाँ से सिग्नल चला जाता है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करके शेयर करना ना भूलिए। बाकी हमारी और वीडियो जो हमने सजेस्ट करी थी उनको देख लेना, आसानी से आप सीख जाओगे। और इन Bluetooth को रिपेयर करना बहुत आसान है। अगर आपके Bluetooth स्पीकर के आ, में भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, इनकी किट को आप आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। मैंने उसका वीडियो दो तीन दिन पहले बनाया था, आप उस वीडियो को देखिए, ख़राब Bluetooth को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। उस वीडियो को देख लेना, बहुत अच्छी वीडियो है, कुछ नया सीखने को मिलेगा। Take care.